दोस्तों, यदि आपको star delta starter का Control Wiring समझ में नहीं आता और यदि आप बार-बार Control Wiring को भूल जाते हो तो ये वीडियो आपके लिए परफेक्ट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से मैं star delta starter का पूरा कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन करने वाला हूँ। जैसा कि आपको मालूम है कि जो हमारा star delta starter होती है उसमें हमें तीन कॉन्टेक्टर और एक Timer का इस्तेमाल करना पड़ता है। ये जो आप कॉन्टेक्टर का सिंबल देख रहे हो, इसको हम मान लेते हैं कि ये हमारा मेन कॉन्टेक्टर है, ये हमारा स्टार कॉन्टेक्टर और ये वाला हमारा डेल्टा कॉन्टेक्टर। और इसके बाद ये जो आप सिंबल देख रहे हो ये एक Timer का सिंबल है। और star delta starter में जो हम Timer इस्तेमाल करते हैं वो ऑन डिले Timer होता है। अब जैसे कि आपको मालूम है जो भी हमारा मोटर होता है उस मोटर के प्रोटेक्शन के लिए हम ओवरलोड रिले का इस्तेमाल करते हैं। तो star delta starter के Control Wiring में हम ओवरलोड रिले का एनसी कॉन्टैक्ट इस्तेमाल कर लेंगे। इसके बाद जो हमारा मोटर है उसको स्टार्ट करने के लिए हम एक स्टार्ट पुश बटन का इस्तेमाल करेंगे। इसके बाद मोटर को ऑफ करने के लिए हम एक स्टॉप पुश बटन का इस्तेमाल कर लेंगे। जब भी हम कभी Control Wiring करने जाते हैं तो जो हमारा Control Wiring होगा उस Control Wiring के प्रोटेक्शन के लिए हम एक फ्यूज का इस्तेमाल करते हैं। Control Wiring में जो हम फ्यूज इस्तेमाल करेंगे वो दो एम्पेयर का होना चाहिए। अब जैसे कि आपको मालूम है जो भी हमारा Control Wiring होता है वो दो लाइनों के बीच में ड्रॉ किया जाता है। फर्स्ट तो फेज सप्लाई वाली line, second neutral power supply वाली लाइन। यदि आपका Control Wiring सिंगल फेस में होगा तो आपको फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई का इस्तेमाल करना है, लेकिन यदि आपका Control Wiring दो फेज के बीच में होगा तो आपको यहाँ पे दो अलग-अलग फेज का इस्तेमाल करना पड़ेगा। अब चलिए दोस्तों, ये जो हमारा कॉन्टेक्टर है और जो Timer है, इन कॉन्टेक्टर और Timer को सबसे पहले तो हम न्यूट्रल पावर सप्लाई के साथ कनेक्ट कर देते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, जो हमारा न्यूट्रल पावर सप्लाई है इनमें से एक वायर को कनेक्ट करते हुए इन सभी को न्यूट्रल पावर सप्लाई के साथ में कनेक्ट कर देंगे। और इसके बाद फेज सप्लाई से एक वायर को कनेक्ट करके जो हमारा फ्यूज है उसको इनपुट पावर सप्लाई दे देंगे। अब फ्यूज से जो हमें आउटपुट पावर सप्लाई मिलेगा उसको ले जाके ओवरलोड रिले के एनसी कॉन्टैक्ट के साथ कनेक्ट करना है। अब ये जो हमारा ओवरलोड रिले का एनसी कॉन्टैक्ट है इससे जो हमें आउटपुट पावर सप्लाई मिलेगा इसको ले जाके हमें स्टॉप पुश बटन के साथ कनेक्ट करना होता है। अब ये जो स्टॉप पुश बटन है इससे जो पावर सप्लाई जाएगा वो स्टार्ट पुश बटन में चला जाता है। अब ये जो स्टार्ट पुश बटन है इसको प्रेस करने से सबसे पहले हमें किस कॉन्टेक्टर को ऑन करना है उसका हमें डिसाइड करना है। तो जैसे कि आपको मालूम है जो भी हमारा star delta starter होती है उस स्टार्टर में सबसे पहले तो स्टार कॉन्टेक्टर ऑन होना चाहिए, उसके बाद में हमारा मेन कॉन्टेक्टर ऑन होगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो हमारा स्टार्ट पुश बटन है इसमें से एक बार को कनेक्ट करके जो हमारा स्टार कॉन्टेक्टर है इसको हम डायरेक्टली फेज सप्लाई दे देंगे, लेकिन यदि आप इस प्रकार से कनेक्शन करते हो तो आपका कनेक्शन गलत हो जाएगा। कनेक्शन क्यों गलत होगा? क्योंकि आपको यहाँ पे एक इंटरलॉकिंग का भी इस्तेमाल करना होता है। आपको क्या करना होता है कि ये जो हमारा डेल्टा कॉन्टेक्टर है, इस डेल्टा कॉन्टेक्टर का जो एनसी कॉन्टेक्ट होता है उस कॉन्टेक्ट को ले जाके जो हमारा स्टार कॉन्टेक्टर है इसके सर्किट में इस्तेमाल कर लेना है, जिससे बेनिफिट ये होगा कि यदि हमारा डेल्टा कॉन्टेक्टर ऑन है तो इस कंडीशन में हमारा जो स्टार कॉन्टेक्टर है ये ऑन नहीं होगा। यानी कि यदि हम स्टार्ट पुश बटन को दोबारा से प्रेस कर दें तो उस कंडीशन में भी हमारे स्टार कॉन्टेक्टर में पावर सप्लाई नहीं जानी चाहिए। यदि बाई चांस स्टार कॉन्टेक्टर और डेल्टा कॉन्टेक्टर एक साथ ऑन हो जाएगा तो इस कंडीशन में शॉर्ट सर्किट हो सकता है। इसीलिए यहाँ पे हम एक इंटरलॉकिंग का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब इसके बाद में हमें क्या करना है, ये जो स्टार्ट पुश बटन है इससे एक बार को कनेक्ट करते हुए जो डेल्टा कॉन्टेक्टर का एनसी कॉन्टेक्ट है इसको इनपुट पावर सप्लाई दे देंगे। अब इसी एनसी कॉन्टेक्ट के आउटपुट टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करते हुए ले जाएंगे और जो हमारा स्टार कॉन्टेक्टर है इसके ए वन टर्मिनल के साथ इसको कनेक्ट कर देंगे। दोस्तों ये जो हमारा Timer है इस Timer को भी हमें सबसे पहले स्टार्ट करना होता है, यानी कि जैसे ही हम स्टार्ट कमांड जनरेट करेंगे तो सबसे पहले तो हमारा स्टार कॉन्टेक्टर और जो Timer है इन दोनों में पावर सप्लाई जाना चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि ये जो हमारा Timer है इसको भी पावर सप्लाई यहाँ से एक बार को लूप करते हुए कनेक्ट कर देंगे, यानी कि जो पावर सप्लाई स्टार कॉन्टेक्टर में जा रहा है वही पावर सप्लाई Timer में भी चला जाएगा। तो इससे बेनिफिट ये होगा कि जैसे ही स्टार कॉन्टेक्टर ऑन होता है तो तुरंत ही हमारा Timer भी ऑन हो जाएगा, जिससे कि जो Timer का काउंटडाउन है वो स्टार्ट हो जाए और जितना भी हम टाइम सेट करेंगे उसके बाद में जो Timer है उसका काम कर दे। अब जैसा कि मैंने आपको बताया जो हमारा स्टार कॉन्टेक्टर है इसके ऑन होने के बाद में हमें मेन कॉन्टेक्टर को ऑन करना है। अब यहाँ पे आती है इसके ऑन होने के बाद मेन कॉन्टेक्टर ऑन होना चाहिए। और जैसे कि आपको मालूम है यदि हमारा कॉन्टेक्टर ऑन होता है तो इसका जो एन ओ एन सी कॉन्टेक्ट होते हैं वो चेंज हो जाएंगे। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं कि जो हमारा स्टार कॉन्टेक्टर है इस स्टार कॉन्टेक्टर का जो एन ओ कॉन्टेक्ट होता है उसका इस्तेमाल हम करेंगे मेन कॉन्टेक्टर को ऑन करने के लिए। यानी कि जैसे ही हमारा स्टार कॉन्टेक्टर ऑन होगा इसका जो एनओ कॉन्टेक्ट है वो एनसी बन जाएगा, जिससे क्या होगा पावर सप्लाई आगे फ्लो होते हुए हमारे मेन कॉन्टेक्टर को चला जाएगा और जो हमारा मेन कॉन्टेक्टर है ये ऑन हो जाएगा। अब ये जो एनओ कॉन्टैक्ट है इसको पावर सप्लाई देने के लिए हम क्या करते हैं, ये जो स्टॉप पुश बटन है इसके नीचे वाले टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करते हुए ले जाएंगे और इसको इनपुट पावर सप्लाई कनेक्ट कर देंगे। अब इस एनओ कॉन्टैक्ट के आउटपुट टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके जो हमारा मेन कॉन्टेक्टर है इसको ऑन होने के लिए फेज सप्लाई दे देते हैं। अब ये जो मेन कॉन्टेक्टर है इसको होल्ड करके रखने के लिए हमें एक होल्डिंग सर्किट बनाना पड़ेगा। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, जो हमारा मेन कॉन्टेक्टर है इसी का जो एनओ कॉन्टैक्ट है उसका इस्तेमाल कर लेंगे।
ये जो एनओ कॉन्टैक्ट है इसको इनपुट पावर सप्लाई हम यहाँ से ले जाके कनेक्ट कर देंगे और इसके आउटपुट टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करते हुए जो हमारा मेन कॉन्टेक्टर है इसके ए वन टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे, यानी कि यहाँ पे होल्डिंग सर्किट बना दिए। जिस प्रकार से हमने मेन कॉन्टेक्टर को होल्ड करके रखने के लिए एनओ कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल किए, उसी प्रकार से जो हमारा स्टार कॉन्टेक्टर है इसको भी होल्ड करके रखने के लिए हम एनओ कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल करेंगे। ये जो हमारा मेन कॉन्टेक्टर था इसको हमने डायरेक्टली होल्डिंग सर्किट बना दिए, लेकिन ये जो स्टार कॉन्टेक्टर है इसमें हम डायरेक्टली होल्डिंग सर्किट नहीं बनाएंगे। यदि हम यहाँ पे डायरेक्टली होल्डिंग सर्किट बना देंगे तो इस कंडीशन में क्या होगा, जो हमारा स्टार कॉन्टेक्टर है ये हमेशा ऑन रहेगा, लेकिन जो हमारा Star delta starter होता है इसमें जो स्टार कॉन्टेक्टर है ये कुछ समय के लिए ही ऑन होना चाहिए, यानी कि जब तक हमारा मोटर स्टार्ट होता है उस समय तक ही हमारा स्टार कॉन्टेक्टर ऑन होना चाहिए। जैसे ही हमारा मोटर स्टार्ट हो जाएगा तो तुरंत ही स्टार कॉन्टेक्टर ऑफ होना चाहिए और डेल्टा कॉन्टेक्टर ऑन होना चाहिए। तो इसके लिए यहाँ पे हमें Timer का इंटरलॉकिंग इस्तेमाल करना पड़ेगा। ये जो हमारा Timer है इस Timer का जो एनसी कॉन्टैक्ट है उसका इस्तेमाल हम यहाँ पे कर लेंगे, यानी कि यदि हमारा Timer का काउंटडाउन Complete हो जाए तो ये जो होल्डिंग सर्किट है इसके पावर सप्लाई को ब्रेक कर दे, ठीक है। तो ये जो Timer का एनसी कॉन्टैक्ट है इसको हमने डायरेक्टली ले जाके इस वायर के साथ में कनेक्ट कर दिए। अब इस कॉन्टैक्ट का जो आउटपुट पावर सप्लाई होगा इसमें से एक वायर को कनेक्ट करके जो हमारा स्टार कॉन्टेक्टर है इसका जो एनओ कॉन्टैक्ट है इसको हम इनपुट पावर सप्लाई दे देंगे। अब इसके आउटपुट टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करिए और इसको ले जाके जो स्टार्ट पुश बटन है इसके आउटपुट टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर दीजिए। अब ये जो हमारा डेल्टा कॉन्टेक्टर है इसका वायरिंग करना है। वायरिंग करने से पहले हम इसका इंटरलॉकिंग कर देंगे, यानी कि जिस प्रकार से हमने स्टार कॉन्टेक्टर को डेल्टा कॉन्टेक्टर के एनसी के साथ में कनेक्ट किए हैं जिससे कि इन दोनों का इंटरलॉकिंग हो जाए, उसी प्रकार से जो हमारा डेल्टा कॉन्टेक्टर है इसको हम इंटरलॉक करेंगे स्टार कॉन्टेक्टर के द्वारा। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, जो हमारा स्टार कॉन्टेक्टर है इसका जो एनसी कॉन्टेक्ट है उसको ले जाके जो हमारा डेल्टा कॉन्टेक्टर होगा इसके सर्किट के सीरीज में कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। अब ये जो डेल्टा कॉन्टेक्टर है इसमें पावर सप्लाई तभी जाना चाहिए जब हमारा मेन कॉन्टेक्टर ऑन हो। यदि हमारा मेन कॉन्टेक्टर ऑन नहीं है तो उस कंडीशन में डेल्टा कॉन्टेक्टर ऑन नहीं होना चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, जो हमारा मेन कॉन्टेक्टर है इसका जो एनओ कॉन्टैक्ट होगा इसका इस्तेमाल कर लेंगे। अब ये जो एनओ कॉन्टैक्ट है इसको इनपुट पावर सप्लाई हम यहाँ से कनेक्ट कर देंगे और इसके बाद स्टार कॉन्टेक्टर का एनसी कॉन्टैक्ट जो है इसको हम इनपुट पावर सप्लाई यहाँ से कनेक्ट कर देंगे। अब इस एनसी कॉन्टैक्ट के आउटपुट टर्मिनल से एक वायर को ले जाके जो हमारा डेल्टा कॉन्टेक्टर है इसको हम फेज सप्लाई दे देंगे। तो Star delta starter का Control wiring Complete हो गया। अब चलिए हम यहाँ पे ये समझ लेते हैं कि Star delta starter किस प्रकार से वर्क करता है। देखिए, सबसे पहले तो हम यहाँ पे पावर सप्लाई को ऑन कर देते हैं। पावर सप्लाई को ऑन करने के बाद आप देख सकते हो कुछ लाइनें रेड हो गया।
जहां पे भी आप रेड वायर देख रहे हो, आप ये समझ लीजिए कि हमारा फेज सप्लाई उस उस टर्मिनल पे पहुंच गया है और जहां पे आपको ब्लू वायर दिख रहा है उस उस टर्मिनल पे न्यूट्रल सप्लाई पहुंच गया है। ठीक है, तो इन सभी कंपोनेंट को न्यूट्रल सप्लाई डायरेक्टली मिल गया, लेकिन जो हमारा फेज सप्लाई है वो अभी कॉन्टेक्टर और Timer में नहीं पहुंचा है। अब जो हमारा मोटर है, मोटर को स्टार्ट करने के लिए हमें स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करना पड़ेगा। जैसे ही हम स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करेंगे, आप देख सकते हो हमारा जो फेज सप्लाई है वो स्टार कॉन्टेक्टर और Timer में चला गया, यानी कि हमारा स्टार कॉन्टेक्टर ऑन हो गया और जो Timer है वो भी ऑन हो गया। अब जैसे ही स्टार कॉन्टेक्टर ऑन होता है तो इसका जो एनओ कॉन्टेक्ट है, यानी कि ये वाला एनओ कॉन्टेक्ट और ये वाला एनओ कॉन्टेक्ट, ये एनसी बन जाएगा। अब जैसे ही एनओ कॉन्टेक्ट एनसी बनता है तो क्या होगा, पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए हमारा जो मेन कॉन्टेक्टर है ये भी ऑन हो जाएगा। मेन कॉन्टेक्टर के ऑन होने से इसका जो एनओ कॉन्टेक्ट है वो एनसी में कन्वर्ट हो जाएगा। तो मेन कॉन्टेक्टर का एनओ कॉन्टेक्ट हमने यहाँ पे इस्तेमाल किए थे और यहाँ पे इस्तेमाल किए थे। अब ये जो एनओ कॉन्टेक्ट है इसके एनसी बनने से पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए स्टार कॉन्टेक्टर के एनसी कॉन्टेक्ट तक पहुंच गया, लेकिन आगे फ्लो नहीं हो पाया, जिससे कि हमारा डेल्टा कॉन्टेक्टर ऑन हो जाए। जैसे ही हम स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करते हैं तो जो हमारा Timer है इसमें फेज सप्लाई पहुंचने के बाद जो Timer है उसका काउंटडाउन भी स्टार्ट हो जाता है।
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
आप यहाँ पे मान लीजिए कि हमारा जो Timer है इसमें हमने 10 सेकंड का टाइम सेट करके रखे थे। जैसे ही 10 सेकंड का टाइम Complete होगा, हमारा जो कॉन्टैक्ट है वो चेंज हो जाएगा, यानी कि Timer का जो एनसी कॉन्टैक्ट था वो एनसी से एनओ बन जाएगा। इसके एनओ बनने से क्या होगा, पावर सप्लाई आगे फ्लो नहीं हो पाएगा, जिससे कि हमारा जो स्टार कॉन्टेक्टर है और जो Timer है इनमें पावर सप्लाई नहीं जा पाएगा। अब स्टार कॉन्टेक्टर में यदि पावर सप्लाई नहीं जाता तो स्टार कॉन्टेक्टर हमारा ऑफ हो गया और इसके ऑफ होने से ये जो एनसी कॉन्टैक्ट था जो एनओ बना हुआ था दोबारा एनसी बन जाएगा, जिससे क्या होगा, पावर सप्लाई आगे फ्लो होते हुए हमारा डेल्टा कॉन्टेक्टर ऑन हो जाएगा। अब यदि डेल्टा कॉन्टेक्टर ऑन होता है तो इसका जो एनसी कॉन्टैक्ट है वो एनओ बन जाएगा, जिससे बेनिफिट ये होगा यदि आप स्टार्ट पुश बटन को प्रेस भी करते हो तो आपका पावर सप्लाई आगे फ्लो नहीं हो सकता। ठीक है दोस्तों, यदि Timer में पावर सप्लाई नहीं जाएगा तो उस कंडीशन में इसका जो कॉन्टैक्ट है वो दोबारा नॉर्मल हो जाएगा, यानी कि Timer का जो एनसी कॉन्टैक्ट था जो Timer के ऑन होने से एनओ बना हुआ था वो दोबारा से एनसी बन जाएगा। ठीक है दोस्तों, अभी के टाइम पे आप ये देख सकते हो कि जो हमारा मोटर है वो मेन कॉन्टेक्टर और डेल्टा कॉन्टेक्टर के द्वारा ऑन हो चुका है, यानी कि जो हमारा मोटर है अभी के टाइम पे delta connection में रन हो रहा है। ठीक है दोस्तों, अब यदि आप मोटर को बंद करना चाहते हो तो उसके लिए आपको सिंपली क्या करना है, ये जो स्टॉप पुश बटन है इसको प्रेस कर दीजिए। इसको प्रेस करते ही आपका मोटर ऑफ हो जाएगा। तो आई होप कि आपको Star Delta Starter का Control Wiring समझ में आ गया होगा। दोस्तों यदि आप Star Delta Starter का Power Wiring के बारे में समझना चाहते हो तो उसके लिए आप राइट वाले वीडियो पे क्लिक करके उस वीडियो को देख लीजिए। इस वीडियो के माध्यम से आप बहुत कुछ सीखने वाले हैं। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।